नमस्कार, मैं निशि भाटिया और आप देख रहे हैं Samachar इंडिया। कोरोना महामारी और दूसरी तरफ तनाव, डिप्रेशन, ये बीमारी आजकल लोगों में ज़्यादा सुनने को मिलती है। क्या कारण है इसके पीछे का और क्यों लोगों को ऐसी बीमारी हो रही है? आज हम ये सभी बातों पर जोर डालेंगे। कोरोना वायरस और उसका दौर, इसके बाद Lockdown, जिस कारण छोटे से लेकर बड़े सभी व्यापारी, रोजमर्रा का काम करने वाले सभी लोगों को काफ़ी नुकसान और बेरोजगारी का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल Lockdown खुलने के बाद भी कईयों को कोविड के चलते नौकरियों से हाथ धोना पड़ा, तो कईयों को अभी भी नौकरी की तलाश में भटकना पड़ रहा है और अपना घर चलाने में असहाय भी हैं, जिसके बाद कई लोगों को तनाव, डिप्रेशन जैसी बीमारियां हो रही हैं और इस तनाव के चलते कई लोगों ने क्राइम को दस्तक दे रहे हैं। वहीं इसी दौरान ऑनलाइन या ऑफलाइन क्राइम की वारदातें सामने आ रही हैं। हाल ही में उड़ीसा में एक ऐसी ही वारदात देखने को मिली, जिसमें चोरी करने का तरीका सोशल मीडिया से सीखा गया और चोरी को अंजाम दिया गया। हालांकि युवक ने उसी बैंक से चोरी की जिससे उसने लोन लिया था। दरअसल Lockdown के दौरान ओडिशा में एक कारोबारी शख्स ने काफ़ी नुकसान हुआ, जिसके बाद उसने अपना लोन चुकाने के लिए दो बैंक को लूटा। शख्स ने उसी बैंक को लूटा जिससे उसने लोन लिया था। पिछले महीने शख्स ने सोशल मीडिया से चोरी करने का तरीका सीखकर 12 लाख रुपए चुराए। पुलिस ने भुवनेश्वर में कारोबार करने वाले युवक सौम्य रंजन जैना को गिरफ्तार कर लिया है। जैना का शहर से भारी इलाकों में साड़ी और आदि सामान की दुकान थी। Lockdown से पहले उसका 9 लाख रुपए का मासिक कारोबार था। युवक ने 19 लाख रुपए का लोन लिया था। Lockdown में कारोबार बंद होने और ज़्यादा नुकसान होने की वजह से उसने चोरी करने की योजना बनाई। 7 सितंबर को शख्स ने टॉयगन से इंडियन ओवरसीज बैंक को लूटा। उसके बाद उस युवक ने पिस्टल खरीदी और 28 सितंबर को बैंक ऑफ इंडिया में चोरी की। हालांकि लूट की कुछ रकम उसने लोन के हिस्से में भी चुकाई। फिलहाल इतना ही कहूंगी कि कितनी भी परेशानी हो पर किसी ऐसी वारदात को जन्म न दें कि उसका भुगतान करना आपको भारी पड़ जाए। सावधान रहें और जागरूक रहें और देखते रहिए Samachar इंडिया, खबर से लेकर असर तक।